VijayMallya और NiravModi जैसे 50 से ज्यादा भगोड़ों ने कुल मिलाकर 17,900 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी की है। आर्थिक अपराध की जानकारी देते हुए सरकार ने सदन को बताया है कि देश छोड़कर भागने वाले इक्यावन लोगों ने 17,900 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी की। दरअसल वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने राज्यसभा में सीबीआई की रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा कि अब तक छियासठ मामलों में इक्यावन फरार और घोषित अपराधी दूसरे देशों में भाग गए हैं। अनुराग ठाकुर के मुताबिक सीबीआई ने रिपोर्ट दी है कि इन मामलों में आरोपी व्यक्तियों ने देश के साथ लगभग 17,900 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी की। अनुराग ठाकुर ने कहा है कि ईडी और सीबीआई ने सक्षम न्यायालयों में इन मामलों के संबंध में आवेदन दायर किए और जांच और दूसरी कार्रवाई जारी है। वहीं ठाकुर ने कहा है कि सीबीआई घोषित अपराधियों और फरार लोगों के संबंध में इक्यावन प्रत्यर्पण अनुरोधों पर काम कर रही है, जो कि अलग-अलग चरणों में लंबित है। तो सीबीआई की जो रिपोर्ट सामने आई है उसको वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने राज्यसभा के सामने रखा और उसमें बताया कि इक्यावन मामले ऐसे जिसमें 17,900 करोड़ रुपयों की जो धोखाधड़ी है वो इक्यावन लोगों के जरिए की गई है। और इसमें कहा गया है कि चाहे फिर ईडी हो या फिर सीबीआई, सभी की तरफ से यहां पर कार्य किए जा रहे हैं, प्रत्यर्पण की कोशिश यहां पर की जा रही है।